आगया वो दिन जिसके लिए आप लोगों ने इतने महीने मेनत करी है अब आप लोगों को क्या करना है मैं सिरफ एक आप लोगों को गुरु मंत्र देना चाहता हूँ जो आप लोग कल की वेपर में जरूर फॉलो करके आएंगे और गुरु मंत्र ये है कि आप लोग 100% पेपर अटेंट करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे सबसे पहले जो आता है उसको और लास्ट में ले जाके जो नहीं आता है उसको भी पूरा कपूरा करने की कोशिश करेंगे ये गुरु मंत्र मैं पिछले 12 साल में सीखा हूँ और अपने हर बार दिया है और बहुत सारे बच्चों ने इसका बहुत अच्छा feedback दिया है लेकि अगर आप पूरा paper नहीं करके आते हैं तो आप लोग वैसे ही न जो भी portion अपने blank छोड़ा है आप वहाँ कहके आगए कि मुझे 0 marks दे देना और अगर आपने पूरा paper किया है तो आपको कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से अगर उस पे एक भी marks मिल जाता है ऐसे portion पे जो आपको बिल्कुल भी नहीं आता था आपने फिर भी अपने जो experience और knowledge के basis पे उसे कर दिया paper lendy आता है यह सब को पता है accounts को पर lendy आता है लेकिन अगर आप लोग पहले से mentally prepare होके जाएं और बस एक चीज दिमाग रखें 100% 100% तो definitely आप लोगों के लिए बहुत सही रहेगा दूसरी बात मैं assume कर रहा हूँ कि आप सारी guidelines follow करेंगे जो भी institute में दिये कौन से color से विपर करना है calculator क्या लेकि जाना है क्या नहीं प्लीज महाँ पे panic मत कीजिएगा जो भी चीज़े आपको ले जानी है भाई उन्हें समाल के भी तक रख लो अपने पास अच्छे से तीसरी बात एक काम और कर लिजेगा अपने माता-पिता का आश्रबार लेके जाएगा अगर आपके साथ हैं तो चरन्च पंश कर लीजेगा अगर आपके साथ नहीं है तो बस ये मगण कर लीजेगा और अगर सही लगे आपको आपने टीचर्स से भी बहुत जादा प्यार और लगा होता है तो एक बार उनको भी याद कर लिजेगा ताकि उनका भी आशिरवाद आपके साथ एक्साम में आपके साथ चलता रहेगा अगर थोड़ी बहुत घबराट हो रहे है वो बिल्कुल नॉर्मल है आपको उससे बिल्कुल भी अब टेंच चलने की जूरत नहीं है बल्कि वो एक पॉजिटिव साइन है क्योंकि आपने प्रप्रेशन करी है इसलिए आपको थोड़ी सी घबराट हो रहे है राइड गाईज दिस्नोट थाइंक यूर्माट से कनेकेट स्टेय है जय हिंद और हमित्रों सीखते रहें क्योंकि सीखना शुरू तो चीतना शुरू आल दी बेस्ट जाओ खोड़ो 100% खोड़ो